Test three question twenty one, lava गाढ़ा होता है इसलिए लेयर्स बन जाती हैं और धमाके से विस्फोट होता है। ये किसकी पहचान है? स्ट्रेटो वोल्केनो की। ठीक है, स्ट्रेटो वोल्केनो या फिर composite volcano. Question 22, monsoon India में दो ब्रांचेस से आता है, एक अरेबियन सी ब्रांच, दूसरा बे ऑफ बंगाल ब्रांच। जो अरेबियन सी ब्रांच आ रही है ये यहाँ पे जब हिमालयास तक आती है, वेस्टर्न हिमालयास तक, पंजाब साइड तक आती है, लगभग तब तक यहाँ से ईस्ट साइड से भी दूसरी ब्रांच भी आ जाती है, बे ऑफ बंगाल ब्रांच। तो जब दोनों ब्रांचेस आपस में टकराती हैं एक ही जगह पे, यानी कि बहुत सारे बादल दो तरफ से एक जगह आ रहे हैं, तो बहुत बढ़िया बारिश होती है इस इलाके में। दूसरी बात, बे ऑफ बंगाल ब्रांच की ओरिजिनल डायरेक्शन तो कुछ इस तरह से है, लेकिन यहाँ पे अराकन हिल्स हैं म्यांमार में, इन हिल्स से टकरा के डिफ्लेक्ट होके मानसून इस डायरेक्शन में आता है, इसलिए बंगाल में मानसून साउथ ईस्ट डायरेक्शन से एंटर करता है। Question 23, distribution of water सबसे ज़्यादा होता है आइस कैप्स में, उससे कम ग्राउंड वाटर, उससे कम लेक्स, उससे कम एटमॉस्फेयर और सबसे कम rivers. Question 24, river cities alliance 2021 में लॉन्च किया था मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति और ministry of housing and urban affairs ने। स्टेटमेंट दूसरी तरह से भी आ सकता है एग्जाम में, मिनिस्ट्रीज़ की जगह इन मिनिस्ट्रीज़ के जो डिपार्टमेंट्स हैं जो इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं उनके नाम आ सकते हैं। For example ministry of Jal Shakti की जगह लिखा आ सकता है national mission for clean Ganga, बिल्कुल ठीक बात है। और ministry of housing and urban affairs की जगह लिखा आ सकता है national institute for urban affairs. तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक होंगी। जब इस अलायंस को लॉन्च किया गया था तो उसमें 30 सिटीज़ थी, अभी लगभग 100 सिटीज़ हैं। इंडिया की कोई सी भी रिवर सिटी यानी कोई भी सिटी जिससे कोई नदी बहती है वो इसको ज्वाइन कर सकती है। धारा नाम दिया गया है इस अलायंस की एनुअल मीटिंग्स को। इसमें बेसिकली अलग-अलग सिटीज़ के रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं और आपस में डिस्कस करते हैं कि हम अपने शहर से बहने वाली रिवर्स को कैसे और अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, आप लोगों की क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं और हम आपस में इन चीज़ों से क्या सीख सकते हैं। प्लांट्स विद मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़, अब हर प्लांट की कहीं ना कहीं कोई ना कोई मेडिसिनल प्रॉपर्टी, मेडिसिनल यूज़ होता ही है, तो ऐसे क्वेश्चंस में सभी ऑप्शंस को सही मार्क कर देना चाहिए। क्वेश्चन 26, करेवाज कश्मीर में है, बरचंद्स डेजर्ट्स में, बुग्याल्स हिमालयास में। देखो आ, कश्मीर में एक छोटा सा इलाका है, यहाँ पे यहाँ का सॉइल सैफरन उगाने के लिए बहुत सूटेबल है।
बर्चन्स क्या होते हैं? या एक तरह का सैंड ड्यून्स होते हैं, ऐसे क्रेसेंट शेप के सैंड ड्यून्स होते हैं डेजर्ट्स में। और बुग्याल्स क्या होते हैं? पहाड़ों में काफ़ी हाई ऑल्टीट्यूड पे तीन चार किलोमीटर की ऊंचाई में गर्मियों के टाइम पे बहुत बढ़िया घास उगती है, इसको बोलते हैं बुग्याल्स, यानी कि summer grasslands. Question 27, deep focus earthquake ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं क्या? नहीं, जितना गहरा फोकस होगा उतने कम डिस्ट्रक्टिव होंगे, क्योंकि फोकस जितना गहरा है तो ऊपर तक आते आते तो मैक्सिमम एनर्जी वैसे डिसिपेट हो चुकी होगी। जो शैलो अर्थक्वेक होगा, यानी कि जो अर्थ के बिल्कुल सरफेस के बिल्कुल पास में होगा, वो ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होगा। फोकस जितना गहरा होगा उतना डिस्ट्रक्शन ऊपर कम होगा। और दुनिया में जितने भी अर्थक्वेक्स आते हैं उनमें से लगभग पैंसठ percent earthquakes circum Pacific belt पे ही आते हैं। Question 28, warm and cold currents. जो करंट्स इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाते हैं, इक्वेटर पे गर्मी है और पोल्स पे ठंडक है, तो जो इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएंगे वो वार्म करंट्स होंगे, जैसे गल्फ स्ट्रीम, ओगलास करंट और कुरोशियो करंट। और पोल्स पे सर्दी है तो पोल्स से इक्वेटर की तरफ जो आएंगे वो ठंडे होंगे, ठंडा पानी लाएंगे, जैसे कि हम्बोल्ट या फिर पेरू करंट, बेग्यूला करंट और Oyashio current. Question 29, Loktak lake Manipur में है, लोकटक लेक मणिपुर में है और मिजोरम को कहते हैं molasses basin of India. Question 30, mountain ranges को नॉर्थ से साउथ की तरफ लगाना है। आ, शिवालिक्स यहाँ पे है हिमालय के फुटहिल्स पे, फिर साउथ की तरफ आओगे तो पहले विंध्याज आएंगे, फिर सतपुड़ा रेंज आएगी, फिर अजंता रेंज आएगी। क्वेश्चन 31, आ, जहाँ पे लेवल लैंड होगा वहाँ पे यूनिफॉर्मली सारा सॉइल उतरेगा, यानी कि वहाँ पे शीट इरोजन हो रहा है। लेकिन जहाँ पे स्लोप्स होंगी, स्लोप की वजह से पानी का बहाव तेज हो जाएगा। जब पानी का बहाव थोड़ा तेज़ होगा तो पानी में इतनी क्षमता आ जाएगी कि वो सॉइल को काटते हुए छोटी छोटी नालियाँ बना लेगी, छोटे छोटे रिल्स बन जाएंगे। जब ये रिल्स आपस में जुड़ेंगे, क्योंकि पानी का बहाव तेज़ है, जब इन रिल्स में से पानी और स्पीड से बह रहा होगा तो फिर ये रिल्स थोड़े और चौड़े हो जाएंगे, आसपास के रिल्स जुड़ेंगे और चौड़ी चौड़ी गलीज बन जाएंगी, गली इरोजन। और जब पूरे ही लैंड में बहुत सारे ऐसे गली इरोजन्स हो जाएंगे तो वो बैड लैंड बन जाएगा। Question 32, Koppen's classification. Koppen ने इंडिया को 8 क्लाइमेटिक रीजन्स में बांटा था।
जैसे एनसीईआरटी में दिया हुआ है eight climatic regions. Monsoon with short dry season, जैसे हमारा ये कोस्ट है तो यहाँ पे जो गोवा के साउथ में जो कोस्ट है इसको क्लासीफाई किया गया मानसून, यहाँ पे मानसून आता है with a short dry season. और जो तमिलनाडु की कोरामंडल कोस्ट है इसको क्लासीफाई किया गया as monsoon with dry summer. Question 33, alderman, ये टर्म न्यूज़ में आई थी रिसेंटली एमसीडी के कॉन्टेक्स्ट में। तो म्यूनिसिपैलिटी में, किसी भी म्यूनिसिपैलिटी में जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं उनको ऑल्डरमैन्स कहते हैं एंड वो मीटिंग्स में वोट नहीं डालते हैं। Question 34, vegetation found in Himalayas. देखो हिमालयाज़ के फुटहिल से लेके एकदम ऊंचाई तक आपको लगभग हर तरह के फॉरेस्ट मिल जाएंगे। ठीक है, बेस में आपको बेशक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिल जाएंगे और जैसे जैसे ऑल्टीट्यूड बढ़ेगा तो अलग-अलग तरह के क्लाइमेट्स और वेजिटेशन मिलती रहेगी। तो ऐसे क्वेश्चंस में सारे ऑप्शंस को सही मार्क कर देना चाहिए। क्वेश्चन 35, प्लैनेट्स की डेंसिटी। अब या तो सारी चीज़ें लर्न कर लो, बिल्कुल रट्टा मार लो, या थोड़ा समझदारी से काम लो। हमने ये ज़रूर पढ़ा था कि सबसे ज़्यादा डेंसिटी अर्थ की है और सबसे कम डेंसिटी सैटर्न की है। तो ये फैक्ट हमें रटा हुआ है कि सबसे ज़्यादा डेंसिटी अर्थ की है। दूसरी बात ये कि जितनी जोवियन प्लैनेट्स हैं उनकी डेंसिटी टेरेस्ट्रियल प्लैनेट से तो कम ही होंगी, क्योंकि जोवियन प्लैनेट्स गैस की बनी हुई हैं। तो इसलिए गिवन ऑप्शंस में से जुपिटर की डेंसिटी कम होगी एज कंपेयर टू टेरेस्ट्रियल। तो दोनों ही फैक्ट्स अगर आपको पता है तो आप इजीली गेस कर सकते हो। क्वेश्चन 36, स्टेपिक क्लाइमेट या फिर टेम्परेट कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट। जैसा कि नाम में ही लिखा हुआ है कि ये कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट है, यानी कि कॉन्टिनेंट्स के जनरली बीच में पाया जाता है ऐसा क्लाइमेट, यानी कि यहाँ पे समुद्र का इन्फ्लुएंस मिनिमम होगा। यहाँ पे जनरली सूखा रहता है, यहाँ पे पानी ज़्यादा नहीं होता है, मॉइस्चर ज़्यादा नहीं होता, इस वजह से यहाँ पे ज़्यादा पेड़ भी नहीं उगते हैं। लेकिन यहाँ पे ग्रासेस बड़ी लंबी लंबी और न्यूट्रिशियस होती हैं, जिन्हें कई जगहों पे प्रेरीज कहा जाता है। और क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा अनाज उगाया जाता है इसलिए इन्हें ग्रेनरीज ऑफ द वर्ल्ड भी कहते हैं। यूरोप में फोएन और नॉर्थ अमेरिका में चिनूक कुछ लोकल विंड्स हैं जो इन इलाकों के क्लाइमेट को काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती हैं। Question 37, types of clouds. सबसे ऊपर होंगे सिरस क्लाउड, उनके नीचे क्यूमुलस, उनके नीचे स्ट्रेटस और सबसे नीचे जो हम कहते हैं ना काले बादल आ गए, वो होते हैं निम्बस क्लाउड्स। तो सबसे ऊपर सिरस क्लाउड्स जो बिल्कुल फेदर्स की तरह दिखते हैं, फिर क्यूमुलस क्लाउड्स जो ऊन की तरह दिखते हैं, स्ट्रेटस क्लाउड्स जो लेयर्स में होते हैं और नीचे काले घने बादल nimbus clouds.
क्वेश्चन 38, इंडिया में फॉरेस्ट कवर कितना है? इंडिया का जितना भी एरिया है उसका 21.71% फॉरेस्ट है, तो फिगर ध्यान रखनी है। बाकी इसमें अगर ट्री कवर भी ऐड कर दोगे 2.91% का तो टोटल बन जाएगा 24.62%। अब जो फॉरेस्ट कवर है इसमें तीन कैटेगरीज हैं, एक है वेरी डेंस, मॉडरेटली डेंस और इन दोनों को मिला के डेंस भी बोल दिया जाता है, और तीसरी कैटेगरी है ओपन फॉरेस्ट। ठीक है, तो सबसे कम है वेरी डेंस और सबसे ज़्यादा है ओपन फॉरेस्ट। अब फॉरेस्ट एंड ट्री कवर को मिलाओगे तो 24.62%, ठीक है, ये फिगर आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि फॉरेस्ट एरिया और फॉरेस्ट कवर में क्या डिफरेंस है। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप में फॉरेस्ट एरिया कितना है? 0%, लेकिन फॉरेस्ट कवर है 90%, यानी कि लक्षद्वीप का जितना भी एरिया है उस एरिया में 90% क्या है? फॉरेस्ट कवर है। कितने सारे फॉरेस्ट हैं वहाँ पे, है ना, लेकिन फॉरेस्ट एरिया कितना है? 0%। ऐसा क्यों? देखो, जैसे ये India state of forest report से लिया गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो 21% है इंडिया का टोटल फॉरेस्ट कवर, ठीक है, और इसकी बाइफर्केशन यहाँ पे दी हुई है। अब जरा कंसेप्ट को समझो। देखो, सरकार के रिकॉर्ड्स के हिसाब से, सरकार के रिकॉर्ड्स के हिसाब से अगर कोई ज़मीन फॉरेस्ट है तो फॉरेस्ट है, उसको हम बोलेंगे फॉरेस्ट एरिया। वहाँ पे पेड़ हैं या नहीं हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पेड़ हैं या नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर सरकारी रिकॉर्ड, सरकारी कागजों के हिसाब से वो फॉरेस्ट एरिया है तो फॉरेस्ट एरिया है, दैट्स इट, ठीक है। दूसरा कंसेप्ट होता है फॉरेस्ट कवर का। जो सर्वे किया जाता है, सर्वे में हम जाके देखते हैं पेड़ कितने हैं, सरकारी रिकॉर्ड के हिसाब से फॉरेस्ट है या नहीं उससे मतलब नहीं है हमें। सर्वे में हम सिंपली देखते हैं कि एक्चुअली में वहाँ पे कितने पेड़ हैं, वहाँ पे कैनोपी डेंसिटी देखी जाती है, ठीक है। कैनोपी डेंसिटी का क्या मतलब हुआ? पेड़ के ऊपर ये जो पूरा क्राउन निकला होता है ना पेड़ का, इसको बोलते हैं कैनोपी। तो अगर ऊपर से देखोगे तो आपको इस फोटो में लगेगा कि यहाँ पे काफ़ी घना जंगल है, तो यहाँ पे कैनोपी डेंसिटी ज़्यादा है, और ये एक ज़्यादा घना जंगल नहीं है तो यहाँ पे कैनोपी डेंसिटी कम है, ठीक है। तो कैनोपी डेंसिटी के हिसाब से क्लासिफाई किया जाता है कि कोई फॉरेस्ट वेरी डेंस है, मॉडरेटली डेंस है या ओपन फॉरेस्ट है। तो जहाँ पे भी किसी भी एरिया में वन हेक्टेयर से ऊपर का एरिया जहाँ पे टेन परसेंट से ज़्यादा कैनोपी ने एरिया कवर कर रखा है, उसको हम बोलते हैं फॉरेस्ट कवर। टेन परसेंट से ज़्यादा है तो बोलेंगे फॉरेस्ट कवर, ठीक है। और फॉरेस्ट कवर में तीन क्लासिफिकेशन आ गई। सरकारी रिकॉर्ड के हिसाब से अगर वो फॉरेस्ट एरिया है तो है, नहीं तो नहीं, ठीक है। तो फॉरेस्ट कवर और फॉरेस्ट एरिया दो अलग अलग चीज़ें हैं।
अब लक्षद्वीप में क्या है, सरकारी रिकॉर्ड्स के हिसाब से लक्षद्वीप में कोई भी नोटिफाइड फॉरेस्ट नहीं है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि लक्षद्वीप में कितने फॉरेस्ट हैं, एक भी फॉरेस्ट नहीं है, क्योंकि सरकारी रिकॉर्ड के हिसाब से वहाँ पे बिल्कुल भी फॉरेस्ट नहीं है। लेकिन वहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं, इस वजह से वहाँ का जो फॉरेस्ट कवर है, सर्वे में देखा गया कि 90% एरिया जो है वो पेड़ों से ढका हुआ है। तो फॉरेस्ट एरिया और फॉरेस्ट कवर में, कवर में आपको ध्यान रखना है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, सर्वे रिपोर्ट। तो सर्वे रिपोर्ट में क्या है, फॉरेस्ट कवर टर्म यूज़ करी गई है, क्योंकि अगर आपको सिर्फ फॉरेस्ट एरिया पता करना था तो एरिया तो गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट में पता चल जाएगा आपको, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स निकालो देख लो कितना एरिया है। लेकिन हमें एक्चुअली पेड़ देखने हैं तो हमें फॉरेस्ट कवर देखना है, इसलिए वहाँ पे सर्वे किया जाता है ऑल ओवर इंडिया हर दो साल बाद। ऑब्राइट क्या है? ऑब्राइट एक तरह का मीटियोराइट है। मीटियोराइट्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं डिपेंडिंग ऑन उनकी क्या केमिकल कॉम्पोजिशन है, मिनरल कॉम्पोजिशन है। तो ऑब्राइट एक कैटेगरी के मीटियोराइट्स होते हैं। पहली बार ये पाया गया था 1836 में फ्रांस में गिरा था और 2022 में इसे गुजरात में भी देखा गया था। ठीक है, तो ये विकिपीडिया पेज है, कुछ इस तरह का लाइट ब्राउन कलर का ऑब्राइट ग्रुप ऑफ मीटियोराइट्स दिखते हैं। क्वेश्चन 40, जैसे हमने पहले डिस्कस किया, जब यूनिफॉर्म लेवल्ड लैंड होता है और यूनिफॉर्मली सॉइल उतरता है तो उसको बोलते हैं शीट इरोजन। जब स्लोप बनती है तो वाटर के पास थोड़ी गति आ जाती है, उस स्पीड से वहाँ पे छोटे छोटे रिल्स कटेंगे, रिल्स आपस में जुड़ेंगे तो गलीज बन जाएंगी। ठीक है, और अगर नदी बह रही है और नदी में स्पीड से पानी बह रहा है और नदी के साइड में, जैसे नदी बह रही है ये, और जब पानी यहाँ पे बहेगा स्पीड से तो यहाँ पे पानी की स्पीड ज़्यादा होगी तो अपने साथ सॉइल को इरोड करेगा, तो उस इरोजन को बोलते हैं बैंक इरोजन।